हेलो एवरीवन, तो आज ऑप्शन बायर्स के लिए एक अच्छी न्यूज़ है कि market में एक बहुत ही बड़ी मूव आने वाली है। Get ready for it. And option buyers को बहुत सारा पैसा बन सकता है इंट्राडे में भी और स्विंग ट्रेडिंग में भी। तो वो मैं लास्ट में बताऊंगा क्या रीजन है इसके पीछे। और सेकंड हम बात करेंगे कि अगर आप देखेंगे 1, 2 और पिछले 3 दिनों से क्या हो रहा है कि बियर्स कोशिश कर रहे हैं बार बार market में एंटर करने का, market को कंट्रोल करने की, लेकिन कहीं ना कहीं वो कामयाब नहीं हो पा रहे। तो उनकी भी बात करेंगे कि कौन सा वो लेवल है, कहाँ से लग रहा है कि हाँ बियर्स कंट्रोल कर लेंगे market को, या फिर अभी उनकी टर्न नहीं है, अभी बुल्स ही कंट्रोल करेंगे market को। ये दोनों चीजों की बात करेंगे लास्ट में। उससे पहले देख लेते हैं कि आज के लिए कौन कौन से इंपॉर्टेंट लेवल है और कहाँ से आप बाइंग और सेलिंग प्लान कर सकते हैं। तो अगर मैं डेली टाइम फ्रेम में लेवल्स मार्क करूँ इंपॉर्टेंट, एक तो ये वाला लेवल है, यहाँ स्विंग हाई था, अगर आप देखेंगे यहाँ पीछे भी रिएक्शन आई थी और market अभी इससे थोड़ा सा नीचे ही है। और अगर मैं बॉटम साइड पे बात करूं तो ये वाला एक लेवल होगा मेरे लिए जो है नियरली 18,000 के आसपास। तो ये दो इंपॉर्टेंट लेवल है। अगर इसके बाद अगर देखूं ऊपर तो ये जो स्विंग हाई बना है this level 18,179। चलिए अब देखते हैं आज के लिए क्या ट्रेड प्लान होगा आपका। अब हमारा market डिपेंड करता है कि market कहाँ पे जाएगी। अगर market ओपन होती है फ्लैट और उसके बाद ऊपर जाना शुरू होगी तो मैं आपको सीरियसली बोलूँ तो ज्यादा अच्छा ट्रेड आपका बनेगा इन दोनों लेवल्स के बाद ही। इन बिटवीन अगर आपको ट्रेड करना है that is your choice, otherwise मैं प्रेफर करूंगा कि अगर market यहाँ पे कहीं मिलेगी तो मैं बाय का प्लान करूंगा, और अगर market यहाँ से रिजेक्शन लेगी तो सेल, जो कि स्काल्पिंग वाला सेल होगा, ज्यादा बड़ी मूव नहीं आएगी। और अगर market ऊपर जाके यहाँ से ब्रेकआउट दे के सस्टेन करती है तो मैं यहाँ से बाय प्लान करूंगा। तो मीन्स इन बिटवीन यहाँ पे मैं अवॉइड ही करूंगा ट्रेडिंग करना। अगर आपको कोई भी साइड का ब्रेकआउट दिखेगा तो ज्यादा बड़ी मूव आएगी। तो अगर मैं बात करूं टारगेट की, अगर market ने 17,000 का लेवल ब्रेक कर दिया तो आपको टारगेट मिल जाएगा इसलिए 920 तक का, मीन्स 80 पॉइंट का फॉल मिल जाएगा। अगर मैं आप एटीएम की पुट बाय करेंगे, मीन्स 18,000 की पुट बाय करेंगे तो उसमें आपको 30 to 35 points का टारगेट मिल जाएगा। अगर मैं बात करूं कॉल की, यहाँ पे अगर आप 18,100 की कॉल बाय करते हैं तो इजीली market जो हाई बनाया था स्विंग है यहाँ तक भी जा सकती है। मीन्स आपकी जो ऑप्शन है 18,100 की वो इजीली 40 to 45 points appreciate हो जाएगी। चलिए एक बार ऑप्शन चेन देख लेते हैं कि वहां पे क्या चल रहा है। और लास्ट में मैं आपको 3 हॉट स्टॉक्स भी बताऊंगा जो आज के लिए मोमेंटम स्टॉक्स होंगे हमारे। अगर आप ऑप्शन चेन देखेंगे तो यहाँ पे ठीक ठाक बिल्डअप चल रहा है इस साइड भी और इस साइड भी बिल्डअप चल रहा है। जो सबसे अलार्मिंग बात है वो है ये वाला लेवल 18,000 कहीं ना कहीं अब इन दी मनी है, लेकिन फिर भी वहां पे 25 लाख का बिल्डअप हुआ। तो ये लोग कोशिश करेंगे कि market नीचे चली जाए। अब यहाँ पे फाइट चलेगी 18,000 के लेवल के आसपास, क्योंकि यहाँ पे बिल्डअप काफी ज्यादा, यहाँ पे 31 लाख आए और यहाँ पे 25 लाख आए। ये ज्यादा स्ट्रॉन्ग लग रहे हैं मुझे कहीं ना कहीं, क्योंकि ये इन दी मनी है।
तो देखते हैं कौन जीतेगा इनमें से। हम ध्यान रखेंगे इस चीजों पे, ऑप्शन चेन पे ध्यान रखेंगे, क्योंकि एक्चुअली होता क्या है, जो वीकली ऑप्शन चेन है वो फ्राइडे से अच्छे से काम करना शुरू करती है, थर्सडे तक वो उतनी एक्टिव नहीं होती, तो आज से वो एक्टिव होगी। तो जब भी आपको प्राइस एक्शन पे ट्रेड मिले तो एक बार आप ऑप्शन चेन का एनालिसिस भी कर सकते हैं कि वहां पे क्या चल रहा है। चलिए अब बात करते हैं bank nifty की, उसके इंपॉर्टेंट लेवल्स की। तो अगर bank nifty के इंपॉर्टेंट लेवल्स की बात करें तो ये हाई हो जाएगा हमारे पास, ये लाइफ टाइम हाई के आसपास ही है बिल्कुल। और उसके अलावा हमारे पास अगर मैं नीचे आऊँ थोड़ा सा तो ये जो स्विंग हाई बना था ये वाला लेवल होगा। अगर उससे नीचे आए तो एक ये वाला लेवल। तो ये अभी के लिए ये इंपॉर्टेंट लेवल्स लग रहे हैं मुझे market में। लेकिन अगर मैं प्राइस एक्शन की बात करूं 15 मिनट में कहाँ पे आप बाइंग और सेलिंग प्लान कर सकते हैं, तो आपकी ज्यादा अच्छी बाइंग होगी। यहाँ पे ना एक 5 मिनट का नंबर भी काम करता है अच्छे से। अगर market ने 5 मिनट का ब्रेकआउट दिया, मीन जो कल का डे हाई था उससे ब्रेकआउट दिया, यहाँ से आप बाय प्लान कर सकते हो और आपको इजीली अराउंड 170 पॉइंट्स का टारगेट मिल जाएगा। अभी इंडेक्स की बात हो रही है 170, आपके ऑप्शन में जब भी इंडेक्स 170 टच करे तो आप अपनी कॉल को एग्जिट कर सकते हैं। अगर मैं बॉटम साइड पे बात करूं, अगर आपको ट्रेड करना है तो आप 41,000 से नीचे सोच सकते हैं ट्रेड करने का, लेकिन थोड़ा सा रिस्की होगा वहां पे, लेकिन आपको टारगेट मिल जाएगा अराउंड 836 तक का, मीन्स 170 पॉइंट्स नीचे। तो इन दोनों लेवल से आपको 170 पॉइंट्स ऑलमोस्ट मिल जाएंगे। अगर market ने कहीं 9670 ब्रेक कर दिया फिर तो मैक्सिमम चांसेस है कि आपको 200 पॉइंट्स का मूव मिलेगा, मीन्स market 840 830 तक आ सकती है। तो that is more than enough, काफी अच्छी मूव मिल जाएगी आपको। तो थोड़ा कॉन्शियस रहिए, प्राइस एक्शन का ध्यान रखिए कि किस साइड market का ट्रेंड है, उस साइड जाने की कोशिश कीजिए। चलिए मैं आपको एक बार डेली टाइम फ्रेम में कुछ दिखाता हूँ। अगर आप देखेंगे ना कहीं पे भी, तो जनरली क्या होता है, जब भी market एक बड़ी मूव के बाद, अब ये डिसाइडिंग पॉइंट है इसका, ये वाला लेवल, क्योंकि अगर तो इसने नीचे आना हुआ तो ये सॉर्ट ऑफ डबल टॉप बनाएगी और यहाँ से नीचे आना शुरू कर देगी। अगर डबल टॉप बना के नीचे आई तो थोड़ा सा बेरिश सेंटीमेंट हो जाएगा, क्योंकि market यहाँ तक भी आ सकती है। अगर market को ऊपर जाना हुआ तो वो इस लेवल को ब्रेक नहीं करेगी, यहीं से वो साइडवेज हुई और यहाँ से ब्रेकआउट देके ऊपर चलना शुरू हो जाएगी। थोड़ा सा ध्यान रखिए कि कौन से साइड का लेवल ब्रेकआउट होता है, उसके अकॉर्डिंग आपका ट्रेड प्लान होगा। चलिए अब एक बार ऑप्शन चेन देख लेते हैं क्या चल रहा है वहां पे। तो अगर आप bank nifty की ऑप्शन चेन देखेंगे तो यहाँ पे काफी अच्छा बिल्डअप चल रहा है दोनों साइड पे। तो अभी के लिए कुछ भी कह पाना मुश्किल है कि market बेरिश है ऑप्शन चेन या बुलिश है। तो मेरे लिए अभी के लिए ऑप्शन चेन न्यूट्रल है। तो आज जब market चलेगी उसके बाद ही थोड़े चेंजेस आएंगे, तो उसके अकॉर्डिंग मैं ट्रेड प्लान करूंगा अपना ऑप्शन चेन के अकॉर्डिंग।
तो चलिए बात करते हैं तीन हॉट स्टॉक्स की, फिर बात करेंगे बियर्स की और फिर बात करेंगे कि क्या हो सकता है आने वाले दिनों में। तो सबसे पहला हॉट स्टॉक है मेरे पास M&M finance. तो इसने कल काफी अच्छा मोमेंटम दिया, वॉल्यूम भी ठीक था और इसने इस लेवल को भी ब्रेक करके सस्टेन किया। <clears throat> तो चांसेस है कि माइट भी आज भी एक अप मूव दिखा दे, आज या फिर आने वाले दिनों में दिखा दे। तो ये मेरे लिए एक मोमेंटम पिक है। काफी अच्छा अप मूव आपको देखने के लिए मिला कल, तो आज भी कुछ ना कुछ देखने के लिए, एक्शन देखने के लिए मिल सकता है। दूसरा मेरे पास मोमेंटम स्टॉक है, उसका नाम है दल भारत। तो अब इसने ना काफी अच्छा ब्रेकआउट दिया, ये देखिए, तो इस लेवल को भी ब्रेक कर दिया। तो ये भी मेरे लिए एक मोमेंटम पिक है जो आज में भी हमें काफी अच्छा मोमेंटम दे सकता है। आप इसके ऊपर अपना एनालिसिस कीजिए, मैंने एनालिसिस नहीं किया हुआ, तो आप अपना एनालिसिस कीजिए, लेवल मार्क कीजिए और देखिए कहाँ से आपका बाइंग और सेलिंग बनता है। तो मेरे लिए अगर बाइंग चाहिए तो मुझे इस लेवल से बाइंग मिलेगा तो ज्यादा अच्छा है। अगर मार्केट इस लेवल तक आएगी तो यहाँ से बाइंग बन सकती है, और या फिर ये अपना कल का डे हाई ब्रेक करेगी तो यहाँ से बाइंग बनेगी और टारगेट होगा ये लेवल, इस लेवल तक आ सकती है मार्केट। अगर इससे आगे चले तो हमारे पास है कोरोमंडल। अब ये ठीक रहा, काफी अच्छा था, लेकिन अभी यहाँ पे बाइंग नहीं बनेगी। इसकी बाइंग मेरी होगी अगर ये ट्रेंड लाइन को ब्रेक करेगा तभी। अगर मार्केट इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करेगी अच्छे से तभी मैं सोचूंगा बाइंग करने का, अभी के लिए नहीं। इसको आप वॉच लिस्ट में रखिए, हो सकता है आज या आने वाले दिनों में आपको ब्रेकआउट मिल जाए। तो अब बात करते हैं क्यों मुझे लग रहा है कि मार्केट में एक बड़ी मूव आने वाली है। तो जो बड़ी मूव आने वाली है उसके पीछे जो मेजर रीजन मुझे लग रहा है वो है प्रीमियम। अगर आप देखेंगे ना मार्केट में प्रीमियम काफी कम है। प्रीमियम मीन्स जो ऑप्शंस के प्राइसेस हैं बहुत ही ज्यादा कम है। एंड जब भी मार्केट में ऑप्शंस के प्राइसेस नॉर्मल से कम होते हैं तो that is the sign के मार्केट में एक बड़ी मूव आने वाली है। आपको तैयारी कर लेनी चाहिए, एनालिसिस कर लेना चाहिए कि कहाँ से आप बाइंग और सेलिंग प्लान करेंगे। तो जैसे मैंने bank nifty में बताया डेली टाइम फ्रेम में, जैसे वहां पे एक जोन बना हुआ है, अगर उस जोन का ब्रेकआउट होता है किसी भी साइड पे तो हमें एक बड़ी मूव देखने के लिए मिल सकते हैं। तो अगर आप देखेंगे ना यहाँ पे प्रीमियम, चलिए मैं दिखाता हूँ क्यों प्रीमियम कम है। यहाँ पे आप देखेंगे नॉर्मल प्रीमियम है 135 and 153, means near to 135 and 153 ATM के आसपास प्रीमियम चल रहा है हमारे पास। और अगर मैं ऐसे ही दिन की ऑप्शन चेन आपको पीछे चल के दिखाऊं, मीन्स एक पीछे वाले किसी वीक की थर्सडे को ऑप्शन चेन दिखा रहा हूं मैं आपको, 29/9 को दिखा रहा हूँ, 6 अक्टूबर के ऑप्शन चेन। यहाँ पे देखिए कितना प्रीमियम है, 199 एंड 167। अभी हमारे पास कितना चल रहा है, 135 एंड 153। कितना ज्यादा डिफरेंस है। वहां पे 100 200 के आसपास है, यहाँ पे 153, मीन्स अराउंड 50 टू 60 पॉइंट्स का प्रीमियम कम है। तो बहुत ही ज्यादा बड़ा गैप चल रहा है प्रीमियम में। तो जब भी प्रीमियम इतना कम होता है तो मार्केट में एक बड़ी मूव आती है। That is a good for option buyers. Option sellers please कोशिश कीजिए ओवरनाइट पोजीशन मत कैरी कीजिए, that would be very risky. Intraday कर सकते हैं, ओवरनाइट में बहुत ही ज्यादा रिस्क है। तो ऑप्शन बायर्स दूर रहे मार्केट से, ऑप्शन सेलर्स दूर रहे, ऑप्शन बायर्स की मार्केट है ये। So thank you everyone, thank you so much. अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आने वाला कोई भी वीडियो मिस ना हो उसके लिए बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। Bye bye.